नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि हमारे पौधों के पत्ते पीले पड़ने लगते हैं, गिरने लगते हैं, पूरी तरह से पौधा हमारा पत्तों से खाली हो जाता है। और चूँकि आप सभी को पता है कि पत्तियाँ जो हैं पौधों की वो क्लोरोफिल की क्रिया में बहुत ही सहायक होती हैं, बहुत ही ज़रूरी होती हैं। तो पौधों की पत्तियों के पीले पड़ के गिरने के कारण से वो अपना भोजन नहीं बना पाते और पौधों की ग्रोथ पे असर पड़ता है। तो पौधों की पत्तियाँ जो हैं पीली पड़ के गिरने क्यों लग जाती हैं, इसके कुछ दो तीन महत्वपूर्ण कारण हैं, जिसमें एक तो पहला तो नेचुरल होता है कि पौधे अपनी पत्तियों को गिराते हैं और नए पत्तियाँ उन पे आती हैं। जैसे आप ये गुड़हल के पौधे में देख सकते हैं, इसमें सारी पुरानी पत्तियाँ इस पौधे ने गिरा दी हैं और नई नई पत्तियाँ इसमें आ रही हैं। तो ये नेचुरल प्रोसेस है, ये पौधा खुद ही करता है। इसके अलावा जब पौधा डोरमेंसी में जाता है तब भी उनकी पत्तियाँ पीली पड़ के गिरने लग जाती हैं और फिर उसमें भी आपको कोई चिंता की बात नहीं है। पर क्या होता है, जब पौधे में कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है, जैसे nitrogen, magnesium, Iron, ये तीन मेजर रीजन होते हैं पौधों की पत्तियों के, जिनकी कमी होने से पौधों की पत्तियाँ पीली होकर ड्राई होकर गिरने लग जाती हैं। तो उनकी पहचान कीजिए। और मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए, जैसे इधर देख सकते हैं आप, ये पत्तियां जो पीली होकर गिर रही हैं, तो अगर इनमें और पत्तियां नहीं आती हैं, नई पत्तियां नहीं बनती और पुरानी पत्तियां पीली होकर गिरने लग जाती हैं, तो ये चिंता का कारण होता है। इसके अलावा मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए magnesium की जो कमी होती है उसकी वजह से पौधों में ये देखिए इस प्रकार से जो पत्तियां होती हैं उनका कलर जो है वो जो डार्क ग्रीन होता है ना उससे चेंज हो जाता है और उनमें ये लीफ जो है मोल्ड होने लग जाती है। तो ये Iron और magnesium की कमी की वजह से होता है। तो इस कमी को कैसे दूर करना है, इस वीडियो में हम उसी के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले एक काम आप कर सकते हैं कि जब आपके पौधे की ग्रोथ रुकी हुई हो, पत्तियां झड़ रही हो, गिर रही हो, तो आपको उसमें क्या करना है, पौधे की मिट्टी की हल्की गुड़ाई करके इसमें आपको Vermi compost या काउडंग compost पंद्रह दिन में एक बार जरूर दे देना है। ये आप देख सकते हैं ये गुलाब का पौधा, और इसमें इन पत्तियों में आप देख सकते हैं ये ड्राई होके गिर रही हैं। हालांकि पूरी पत्तियां नहीं, बाकी सब पौधे में सही है, कोई बुरा दिक्कत नहीं है, पर ये जो आप देख सकते हैं ये कहीं कहीं कमी आ रही है। तो इसमें हम अभी magnesium की जो लिक्विड कंपोस्ट बनाया वो देंगे, उससे ये बीमारी खत्म हो जाएगी। पौधे की पत्तियां और अच्छी उनकी कलर आएंगी। अभी देख सकते हैं कितना अच्छा कलर वैसे है नई ग्रोथ में। तो जो पहला रीजन मैं आपको बता रहा था वो है कि आपको गुड़ाई करके इसमें nitrogen की कमी हो जाती है, जिससे कि पौधों की जो ग्रोथ हो वो रुक जाती है, वो बाधित होती है। तो आप Vermi compost या काउडंग compost, जो कि nitrogen का बहुत ही रिच सोर्स है, उसको आप पौधे की मिट्टी की गुड़ाई करके उसमें दे सकते हैं पंद्रह दिन में एक बार, जिससे कि nitrogen की कमी पौधे को ना हो। अब इसके बाद मैं आगे आपको ले चलता हूँ magnesium और Iron का जो सबसे मुख्य स्रोत है उसके लिए, और वो बनाना हमें कैसे है, घर के जो किचन के वेस्ट से निकल के आता है, उसी में से कुछ चीज़ें लेके आपको उसे बना लेना है। और ये दोस्तों जो फर्टिलाइज़र हम बनाने जा रहे हैं, magnesium, Iron और nitrogen रिच फर्टिलाइज़र, ये आप अपने किसी भी फूल वाले पौधे में दे सकते हैं या फिर किसी भी ऐसे पौधे में जिनकी पत्तियाँ ड्राई हो रही हैं, उनको दिया जा सकता है और उससे पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छे से इन्हेंस होगी। इसका रिजल्ट भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि बनाना कैसे है। इसके लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए होगी। हमें पानी चाहिए, साथ में प्याज का छिलका और ये है चाय की पत्ती। आप यूज की हुई चाय की पत्ती यूज कर सकते हैं या फिर इसकी जगह आप कॉफ़ी पाउडर भी यूज कर सकते हैं। ये nitrogen का काफ़ी रिच सोर्स माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों मैं समय समय पे अपने पौधों में Banana peel Fertilizer देता रहता हूँ। अगर आप नहीं देते हो तो आप इसमें Banana peel का भी यूज कर सकते हो। चूँकि मैं इसे रेगुलर टाइम पे Banana peel Fertilizer का यूज करता हूँ। इसे कैसे बनाना है, कैसे यूज करना है, अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये मिल जाएगा आपको, वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। बहुत ही आवश्यक कंपोस्ट है हमारे पौधों की फ्रूटिंग और फ्लावरिंग के लिए, तो आप उस Banana peel को भी इसमें यूज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप यूज करते हैं उसे अलग से तो उसको इसमें आपको मिक्स करने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों ये जो प्याज का छिलका है ये Iron magnesium के लिए काफ़ी रिच सोर्स माना जाता है और हम करीब डेढ़ से दो लीटर पानी ले लेंगे और उसमें चार से पाँच प्याज का छिलका जो घर में हमारे यूज होता है उसका छिलका हमें इकट्ठा कर लेना है और इस पानी में डाल देना है। इसके अलावा अब इसमें हमें चाय की पत्ती, अगर आप यूज चाय की पत्ती है तो उसे अच्छे से धो के धूप में सुखा के फिर इसमें डाल दीजिए। और अगर आप डायरेक्ट डालना चाहते हैं तो ये देखिए जैसे कि मैं इसमें यूज कर रहा हूँ, इस प्रकार से इसमें हम करीब दो चम्मच चाय की पत्ती इस लिक्विड में हम डाल देंगे और इसे हम इस प्रकार से देखिए पानी में अच्छे से भिगा देंगे प्याज के छिलके को। ये देखिए इस प्रकार से हम पूरा जो है छिलका पानी के अंदर भिगा देंगे और इसको किसी चीज से ढक के हम धूप में ही छोड़ देंगे एक से दो दिन के लिए। अब दो दिन बाद इसको हमें यूज करना है। दो दिन बाद का मैं आपको जो पहले से मैंने बना के रखा हुआ है वो आपको दिखाता हूं। तो आप ये देख सकते हैं दोस्तों, इसको हमने दो दिन पहले भिगा के रखा था और ये अभी हमारा यूज करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इसको हम छान लेंगे। तो दोस्तों इसको हम इस प्रकार से छान लेंगे।
तो ये देख सकते हैं दोस्तों का, इसका कलर कितना बेहतरीन, बिल्कुल रेड कलर हो गया है। इस कंपोस्ट में आपको nitrogen, Iron, magnesium, साथ में फास्फोरस और पोटेशियम भी काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल जाएगा। तो इसको आप खास करके अपने गुलाब और गुड़हल के पौधे में इस समय सर्दियों में दे सकते हैं और उसका बेहतर रिजल्ट आपको देखने को इन पौधों में मिलेगा। इसके अलावा आप उन सभी पौधों में इस कम, लिक्विड कंपोस्ट को दे सकते हैं जिसमें कि आपकी पत्तियाँ झड़ रही हैं, उनमें Iron या magnesium की कमी हो रही है, पत्तियाँ पीली पड़ के गिरने लग जा रही है, जबकि पौधा डोरमेंसी पीरियड में नहीं है। तो ऐसे सभी पौधों में आप इस कंपोस्ट को दे सकते हैं। इस कंपोस्ट को देने के लिए आपको ये जो कंपोस्ट हमने तैयार किया हुआ है, इसमें कोई भी लिक्विड अलग से हमें नहीं मिलाना है, ना कि इसमें पानी और हमें ऐड करना है। क्योंकि ये एक दिन का बनाया हुआ कंपोस्ट है तो ये रेडी टू यूज है। जिस भी पौधे में देना है आप गमले के हिसाब से सौ एम एल, सौ से डेढ़ सौ एम एल पर गमले में आप इसको दीजिए और इसका रिजल्ट आप एक हफ्ते के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा गुलाब का पौधा है, इसमें हम इस कंपोस्ट को डायरेक्ट यूज कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। इसके अलावा हम अपने ये गुड़हल के पौधों में भी, जो हमारा हाइब्रिड गुड़हल का पौधा है, इसमें भी हम इसे डायरेक्ट यूज कर रहे हैं और इसका रिजल्ट काफ़ी आपको फास्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक नहीं यूज किया है इस कंपोस्ट को तो एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। कोई सवाल कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।